Hi guys, welcome back to my channel Maa Ki Rasoi. और आज मैं आप लोगों के लिए जो रेसिपी लेके आई हूँ उसका नाम है लेफ़्ट ओवर रोटी पैकेट रेसिपी। इसको मैंने कैसे बनाया, इसको देखने के लिए आपको ये वीडियो देखना पड़ेगा। उससे पहले आपको मेरा ये चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाया। सबसे पहले एक बोल लेते हैं और बोल में हम तीन बड़ा चम्मच ऐड करेंगे कैबेज बारीक कटा हुआ। उसी में तीन बड़ा चम्मच हम ऐड ऐड करेंगे कैप्सिकम, शिमला मिर्च बारीक कटा हुआ। और उसी में हम ऐड करेंगे दो बड़ा चम्मच गाजर बारीक कटी हुई, तीन बड़ा चम्मच प्या, प्याज, दो बड़ा चम्मच टमाटर बारीक कटा हुआ, दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई, आधे से भी कम हम लेंगे वन फोर्थ टी स्पून लेंगे रेड चिली मिर्च पाउडर और तीन बड़ा चम्मच मेयोनीज लेंगे जो एगलेस है, जिसका मेन इंग्रेडिएंट इंग्रेडिएंट है स्वाद के लिए, टेस्ट के लिए, जो अच्छा एक फ्लेवर देगा इसको। और अब इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच, छोटी चम्मच टोमेटो केचप। आप चाहें तो इसकी जगह आप चिली सॉस भी ऐड कर सकते हैं। और अब इसमें हम मिलाएँगे स्वादानुसार नमक। उससे पहले हम इसमें मिलाएँगे तीन छोटी चम्मच ग्रेनेट किया हुआ मोजरेला चीज़ जो हम पिज़्ज़ा वगैरह में यूज़ करते हैं। तो इन सब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए वेजेस कितनी मतलब सुंदर लग रही हैं, जितनी देखने में सुंदर लग रही हैं उतनी ही ये डिश जो है खाने में अम्मी है। और बासी जो बची रोटियां होती हैं ऐसे तो कोई खाता नहीं, गर्मियों में बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है। बट जो ये रेसिपी रेडी करोगे, एक बार आप खाओगे, बार बार बनाने के लिए घर में बोलोगे आप लोग इस चीज़ों को। और बच्चे जो सब्जियां नहीं खाते इस तरीके से बच्चे भी आपकी सब्जी खा लेंगे इजी से। तो बहुत उससे पहले पॉकेट को पैक करने के लिए हम जो फेविकोल टाइप का घोल तैयार करेंगे, दो चम्मच मैदे को पेस्ट टाइप बना लें। और ये है हमारी लेफ्ट ओवर चपाती, मैंने पांच चपातियाँ ली हुई हैं। उसमें से एक चपाती को चारों तरफ हम ब्रश ब्रश की हेल्प से मैदा को लगा लेंगे, जो कि पैकेट बनाने में हेल्पफुल होगी हमारे लिए। ऐसे करके मैंने पूरी रोटी में गोल गोल ये मैदे का जो घोल है, फेविकोल जो बनाया हुआ है, उसको मैंने लगा लिया है। अब इसमें मैं स्टफिंग का जो मैंने बैटर तैयार किया था, स्टफिंग इसमें भर देंगे। ना कम रखिएगा स्टफिंग, ना ज़्यादा रखिएगा, ताकि पैकेट जो हो ईजिली आप उसको पैक कर सको, इधर उधर से निकले नहीं। देखिए सबसे पहले ऐसे एक टर्न लेंगे, फिर साइड से इसको मोल्ड कर देंगे, दोनों तरफ हल्का सा लगा के मैदा, ये मैदा का पेस्ट ऐसे। अब साइड से दोनों तरफ इसको पैक कर देंगे।
और फिर लास्ट इस तरीके से कर देंगे इसको हम। और इसको हमेशा पैक जिधर से पैक किया है उसी साइड से इसको ऐसे रखेंगे। ये हमारा पैकेट रेडी हो गया। इसी तरीके से हम सारे पैकेट बना लेंगे। तो दोस्तों देखिए मैंने सारे पैकेट अपने रेडी कर लिया। अब इनको हम सॉलो फ्राई करेंगे। तो एक फ्राई पैन लेंगे, उसमें थोड़ा सा ही कुकिंग ऑयल लेंगे, डाल दिया, उसको गर्म किया। जब ये हमारा अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसमें हम इनको सॉलो फ्राई कर लेंगे। और हमेशा जिधर टाइम जिधर जिस साइड से हमने इसको पैक किया उस साइड को नीचे की तरफ रखेंगे ताकि नीचे पहले पक जाए और पैकेट हमारा खुले नहीं। तो एक बार में आप जितना पका सकते हैं उतने पैकेट उसमें रख के आप उसको फ्राई कर लीजिए। अब इसको पलट देते हैं हम। इस तरीके से देखिए नीचे की तरफ ये फ्राई हो गए हैं। अब इनको हम दूसरी तरफ से भी फ्राई कर लेंगे, दोनों तरफ ही इनको फ्राई कर लेंगे, जिससे ये थोड़ा सा क्रिस्पी क्रंची हो जाएंगे। और जो अंदर इनके पनीर और जो मेयोनीज़ है वो एक इसको क्रीमी टेक्सचर दे देगा गर्म होने के बाद। तो ये हमारे रेडी हो गए हैं पैकेट्स, तो मैं इनको बाहर निकाल लूँगी। इस तरीके से सारे ही पैकेट जितने मैंने बनाए थे सारे ही मैं फ्राई कर लूँगी। देखिए सेकंड राउंड में जो बचे हुए पैकेट थे वो भी मैं फ्राई कर लूँगी। सब्ज़ी ऑप्शनल है, आपके घर में जो भी अवेलेबल है आप उनको यूज़ कर सकते हैं, और जो नहीं है तो ये हमारे जो पैकेट हैं रेडी हो गए हैं। इनको अब हम गार्निश कर लेंगे। तो मैंने गार्निश किया हुआ है भुजिया नमकीन से और कैबेज के जो बारीक मैंने कैबेज काट के रखी हुई थी उससे। आप चाहें तो हरी धनिया भी यूज़ कर सकते हैं, उसकी पत्तियों को गार्निश करने के लिए बारीक काट के वो गार्निश करें। तो ये हमारे रेडी हैं गर्मा गर्म लेफ्ट ओवर चपाती पैकेट। तो दोस्तों कैसी है मेरी ये डिश, अगर पसंद आई हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब।